22 मार्च रभीबार को सुबे 7 बजे से रात 9 बजे तक सभी देश्वाश्यों को जनता कर्फ्यू का पालन करना है इस जनता कर्फ्यू के दर्म्यान कोई भी नागरीक गरों से बाहर न निकले न सडक पे जाएं न महले में या सोसाइटी में एकत्रे हो अपने घरों में ही रहे हां जो आवशक से वहों से जुड़े हुए हैं उनको तो जाना ही पड़ेगा पिछले दो मेहनों से लाखों लोग अस्पतालों में एरपोर्ट पर दप्तरों में सहर की गलियों में दिन रात काम में जुटे हुए हैं रभी बार को याने जनता करिफ्यू के दीन शाम को ठिक पांच बजे हम अपने घर के दरवाजे पर खड़े होकर या बालकनी में या खीडकियों के सामने खड़े होकर पांच मिनिट तक ऐसे लोगों का आभार व्यक्त करें ताली बजा करके थाली बजा करके घंटी बजा करके सरकार ने एक कोविड नाइंटीन एकोनामिक रिस्पॉंस टास्क फोर्स इसके गठन का फैस्टा लिया है ये टास्क फोर्स साहरे स्टेक होलर से नियमित संपर्ग में रहते हुए फिडबेक लेते हुए हर परिस्थिति का आकलन करते हुए निकड भविश में फैसले लेगी ये टास्क फोर्स ये भी सुनिस्षित करेगी कि आर्थिक मुश्किलों को कम करने के लिए जितने भी कदम उठाये जाएं उन पर प्रभावी रुप से अमल हो हमारे होस्पिटलों पर दबाव बढ़ना नहीं चाहिए ताकि हमारी होस्पिटल की व्यवस्थाओं को हमारे डॉक्टरों को हमारे पैरामेडिकल स्टाप को इस महामारी के लिए प्रात्विक्ता देने की सुविदा बने और इसलिए मेरा सभी देशवास्यों से आगर यह भी है कि रूटीन चेवकप के लिए अस्पताल जाने की हमारी जो भी आदत रही हो उससे बचना चाहिए जितना बच सके बचना चाहिए आपको बहुत जरूरी लग रहा हो तो अपनी जान पहचान वाली डॉक्टर आपक जो डॉक्टर हो उनसे फोन कर फोन पर ही उनसे आवशक सला ले ले मैं देश वास्यों को इस बात के लिए भी आस्वस्त करता हूं कि देश में दूद्ध खाने-प्यने का सामान दवाईयां जीवन के लिए जरूरी ऐसी आवशक चीज़ों की कमी ना हो इसके लिए तमाम कदम उठाए जा रहे हैं यह सप्लाए कभी रोका नहीं जाएगा इसलिए मेरा सभी देश वास्यों से याग्रह है कि जरूरी सामान संग्रह करने की होड न लगाए आप पहले जैसे करते हैं वैसे ही सामान दूर्प से ही खरिदारी करें पैनिक बाइंग यह कता ही ठिक नहीं है उसको न करें आप बाहँ आप प्र दूर्प प्रिपवा करें यह स्थन्स कर दूर्प। इंदावी ख्रेदेश ग्रीडियो थिए आपते हम जैसे प्रेदिए ऑ्टार्पर ग्याव आपकिन कर्वाणियों प्रेद्ण टोर्प्रेश चीए पिरमें अर्प्रेश बीजैए झाल झाल